आज ही doubtnet app download करें doubtnet पर होगा अब आपके सभी maths, chemistry, physics और biology doubts का सफाया बस अपने question की photo खीचो उसे crop करो और तुरंत वीडियो solution पाओ download now अगर हम यह देखे तो question हम से कह रहा है pineapple and how does fruit develops from जो pineapple है हमारा fruit वो किस चीज़ से develop होता है तो अगर हम देखे तो जो हमारा pineapple है वो हमारा कौन सा fruit है pineapple जो है हमारा composite fruit होता है composite fruit या फिर उसे हम compound fruit भी कहता है composite fruit जो हमारे होते हैं वो हमारे develop होते हैं पूरी inflorescence है मतलब जो inflorescence होती है वो पूरी की पूरी ही हमारी fruit में convert हो जाती है ठीक है, वो हमारे composite fruit कहलाते हैं, अब अगर हम देखें, तो in fluorescence के basis पे भी हमारे इसमें दो types होते हैं, एक होता है हमारा psorosis, और दूसरा होता है synconus, तो अब अगर हम देखें हमारे given options, तो हमारे जो पहला option दिये हुए, वो हमें कह रहा है, एक cluster of compactly worn flowers on a common axis, तो हम कह सकते हैं क्योंकि जो हमारा pineapple होता है, उसमें जो यह हमारी in fluorescence है, इन florences होता है arrangement of flowers, तो जितने भी flowers हमारे पूरे common axis पर होते हैं, वो सारे के सारे ही हमारे है यह सही है यह हमारा यह तो हम कह सकते हैं यह हमारा हमारा हुँख होगा है यह उनी लौकलर फ्लार यह वह यह यह भी हमारा aggregate fruits में होता है and D है multi-pistylate syncarpus flour यह भी हमारा answer नहीं होगा क्योंकि ऐसा हमारा simple fruits में होता है तो अगर हम देखे हमारे सिर्फ option A ठीक है तो हम गह सेकता है हमारे question का answer है option A Classics to 12 से लेके NEET IIT जेही means और advanced के level तक 10 million से जादा students का भरोसा आज ही डाउनलोड करें doubt net आप यह WhatsApp कीज़ें अपने doubts 84444 पर